हाई गाईज मेरा नाम है कि सुनाता हूँ आज आपको एक महात्मा की कहानी एक महात्मा अपनी श्ष्षो के साथ नदी में इसनान करने गए नदी में शनान कर रहे थे तभी वहां से एक व्यक्ति कुजरा और महत्मा को नदी में शनान करते दे वो ही रोक गया और थोड़ी देर बाद वो व्यक्ति महत्मा से पूसता है कि महत्मा मैं दूसरे गाउं से आया हूँ और यहां रोकना चाहता हूँ क्या आप मुझे बता सकते हैं कि इस गाओं के जो लोग हैं वो कैसे हैं तो महत्मा जी कहते हैं कि मैं आपके सवाल का जवाब जरूर दूँगा लेकिन मैं तुम से पूछना चाहता हूं कि तुम जहां से आए हो वहां के लोग कैसे थे तो वैक्त कहता है वहां की लोग बहुत ही दोष्ट नीच और कप्टी थें इसलिए मैं वहां से छोड़ के कहीं और रहने के लिए आया और यहां पर जब आपको देखा तो आपसे पूछने लगा कि यहां की लोग कैसे हैं तो महात्मा बोचते हैं कि यहां के लोग भी ऐसे ही हैं दोष्ट नीच और कप्टे या सुनकर वह व्यक्ति वहां से चला जाता है महत्मा इसनान करने लगते हैं थोड़ी देर बाद देखते हैं कि एक वेक्त और चला रहा है और वो महत्मा के पास आकर रुक जाता है वो भी महत्मा से बुसता है और कहता है महत्मा मैं आप से बुसना चाहता हूँ कि यहां की लोग कैसे हैं क्योंकि मैं दूसरे देश से आया हूँ और यहां भी रुकना चाहता हूँ तो महत्मा जी फिर वही सवाल कहते हैं हो कहते हैं मैं आपके सवाल का जवाब जरूर दूँगा लेकिन मैं पहले बूसना चाहता हूँ कि तुम जहां से आये हो वहां के लोग कैसे थे तो वेक्ट कहता है वहां कि लोग बहुत ही अच्छे नेक दिल इनसान थे लेकिन मेरी कमपनी ने मुझे यहां वेज दिया मुझे मजबूरियों में यहां आना पड़ा मेरा मन नहीं था हुआ उन लोगों को छोड़ के जाने का लेकिन मुझे यहां रुकना पड़ेगा तो विक्त जब यह बाते कहता है तो महात्मों मुस्कराते हैं और कहते हैं कि यहां के लोग भी आपको नेक दिल, सच्छे और इमानदार मिलेंगे अगर आपको यहां रुकना है तो आप बेफिक्र होके यहां रुक सकते हैं वो विक्त मुस्कराता है और गाउं की तरफ चला जाता है यह सारी बातें उनके सिस्स देख रहे होते हैं और वो सिस्स कहते हैं गुरु जी आपने दोनों विक्त को अलग अलग बातें क्यों बताई हैं दोनों को अलग अलग जवाब जबकि दोनों को सवाल एक ही था तो गुरुजी कहते हैं कि दोनों का सवाल एक ही था लेकिन दोनों के विचार अलग थे इंसान जिस नजरिय से देखता है उसे वहाँ वैसे ही लोग मिलते है जो पहले वाला इंसान था उसे लोग इसलिए कप्टी दिखाए दे रहे थे इसलिए नीज दिखाए दे रहे थे क्योंकि उसके मन में यही था और जो दूसरा इंसान था वो अंदर से बहुत ही नेक दिल इंसान थे